एक टीनेज लटकी ने कुछ पैसो के लिए फोटो शूट किया और इसके बाद वो घर से भाग जाती है अब नई सीटी में भी पैसो के लिए उसे एक स्टेप फर्दर जाना पड़ता है अब उसकी चॉइस उसे कहा लेकर जाएगी यही हम आज की मूवी अब चेरी जो 2012 की अगर आपको एकस्प्लेशन अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीगे एकस्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन गैरेक्टर जिसका नाम में एंजलीन इसको उसके ब नहीं देते और उसकी मदर हमेशा ड्रंक होती है आज रात भी उसकी मदर बहुत ज्यादा ड्रंक हो गई थी तो उसने उसे समाल लिया इसके बाद वो रात में अपने फ्रेंड एंडू के साथ एक पार्टी में आई उसका बॉइफ्रेंड जो एक बैंड में है वो आज रा रहा था एंजलीना कोई बात सिरियस नहीं लगती पर हो कहता है कब तक तुम लॉंडर में काम करती रहोगी इस फोटो शूट के तुम्हें 500 डॉलर मिलेंगे एंजलीना इस बात पर गुसा होकर यहां से चली जाती है आज रात जब वो घर आए तो घर में खाना भी नहीं था वह और उसकी सिस्टर वैसे सोजाते है नेख सीन में एंजलीना और एंड्रु इस स्कुल में लंच कर रहे थे एंजलीना ने कुछ भी लाय नहीं था तो एंड्रु अपना लंच उसके साथ शेर करता है उसका बहुत अच्छा फ्रेंड था आज एंजलीना ने सोचा और और वो फोटो शुट करने के लिए रेडी थी क्योंकि उसे पैसों की जरूरत है वो इन सब से निकलना चाहती है वो लोकेशन पर पहुचे वह फोटो शुट करने वाले का नाम था वान वान उसे कहता है कि तुम्हें एक फोटो शुट के मैं 300 डॉलर्स दोंगा एंजलीना न अपने फ्रेंड एंड्रू से मिली यह दोनों मिलकर प्लान करते हैं एंजलीना के पास जो भी पैसे है यह लेकर यह शेहर चोड़ कर चले जाने वाले हैं एंजलीना ने पूछा क्या कोई गडबर तो नहीं होगी एंड्रू कहता है मेरे फादर भी पास दिनों से घर पर न इन्होंने ऑल्लाइन रेंड पर एक फ्लाट देखा था जिसका रेंड बहुत ही कम है इसी घर पर यह बोचे और इन्हें बहुत अच्छा लगता है यह दोनों देखकर बहुत खुश थे रावत में फिर एंजलीना ने अपने घर पर कॉल लगाया उसकी मदर कहती है कि मैं इसा कर कैसे सकती हो एंजलीना कहती है कि मैं लीगल एज की हो मैं कुछ भी कर सकती हो तो अपनी छोटी सिस्टर से बात करना चाती थी पर उसकी सिस्टर उस पर बहुत गुस्सा हो जाती है सिस्टर को एंजलीना की बहुत जरूरत थी पर एंजलीना को भी इस बात पर बहु ये अपने फ्रेंड के साथ आया हुआ था उसके फ्रेंड की शादी होने वाली थी तो उसे एक बैचलर पार्टियों दे रहा था इस बार में कुछ ट्रिपर्स भी थे तो उसने उन्हें हायर किया जब एंजिलिना उसके पास ड्रिंग लेकर आए तो उसे बहुत पसंद आती उसे उसने एक बड़ी सी टीप दी इस वेटरेस के जॉब के अलावा एंजिलिना को और भी जादा पैसो की जरूरत थी है वो अपने एक फ्रेंड से बात करती है तो उसने का तुम यहाँ पर डांस करने का काम कर सकते हो एंजिलिना को एक काम करना कमफरडेबल नहीं लगत उसके जॉब के बारे में डिस्कस कर रहे थे तो उसके फ्रेंड को बता चला कि एंजिलिना ने एक शूट किया हुआ है तो फ्रेंड सेजिस्ट करती है यहाँ पर भी बहुत सारे स्टूडियो है जहाँ पर जाकर तुम अपने लिए एक वीडियो शूट कर सकती हो इस कि बहुत जादा ड्रंग हो गया था तो फ्रांसेथ उसे बाहर लेकर गया ऐंजिलिना के सामने हो वो नहीं चाहता था कि अद्चिलिना उसे कुछ गलथ समझे तो फ्रांसेस उसके पास गया उसे अपने फ्रेंड के सबा दो सॉरी कहा अंजलीना एंड्रो से कहती हैं तुम्हें बहुत अच्छे लड़कियों नहीं करती अग्ले दिन एंजलीना विडियो शूट के से क्लियर कर देती एंजिलीना क्या-क्या चीज़े करने के लिए पैसे मिलने वाले इसके बाद आसब आपर गज़ और किया थी जो कंफ़डिबल फिल करा दे हैं उन्होंने तुम्हारा शोग के साथ है और तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा मार्गे इस वीडियो शूट क Margaret बहुत impressed थी उसे कहती है तुम्हारे साथ फिर से काम करने के लिए मुझे अच्छा लगेगा इसके बाद Nixon में आज रात Angelina फिर से बार में काम कर रही थी तुसे Francis मिलने के लिए आता है वो एक magazine पढ़ रही थी जिसमें कुछ art है तो Francis ने इसके बार में उसे पूछा वो कहता है कि art exhibition होने वाला है यह तुम्हें personally जा कर देखना चाहिए तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा Angelina उसे इतना जादा भाव नहीं देती पूछती है क्या तुम्हें कुछ drink चाहिए Francis ने का कि जो drink तुम्हें अच्छा लगे वो मुझे सर्व करतो drink देते वक्त वो उसके drink में थूख देती है Francis ने यही drink कर लिया इस पर Angelina ने हस दिया और इसके बाद इनकी बाच्ची स्टार्ट हो गई थी एक दिन Francis ने Angelina को उसी art exhibition में लेकर आया था जिसके painting Angelina magazine में देख रही थी यहां Francis ने Angelina को इसके artist से मिलवाया एक्च्वल में यह Francis की मदर ही थी मदर को पता था कि Angelina क्या काम करती है उसे respect नहीं देती और वहाँ से चली गई Francis Angelina को sorry कहता है उसने का मेरी मदर को मुझे कुछ भी बताना नहीं चाहिए था Angelina कहती है तुमने जो भी किया ठीक किया at least तुम मुझे छुपा तो नहीं रहे मैं जैसी हूँ उसी तरीके से तुम मुझे accept कर रहे हो इसके बाद Francis Angelina को एक private painting दिखाने के लिए लेकर आता है होता है तुम 10 साल स्टगल करोगे और उसके बाद तुम्हें पता चलेगा तुम्हारे पास टैलेंट है भी या नहीं Francis के लिए करना हाट था तो अब वो उसकी जगा बर लॉयर बन चुका था वैसे भी अपनी लाइक से वो खुश है उसका नाम था Gillian Gillian कहती है कि Angelina की एस बहुत ही कम लगती है इस तरीगे का उसका फोटो शुट करना यह बहुत ही गलत है Margaret ने कहा कि उसकी एस सही है कोई भी वरी मत करो Gillian को पता था कि Margaret जूट कह रही है अगली राज जब Margaret अपने फ्रेंस के साद एक बार में आई हुई थी यही पर वो एंजलीना को नोटिस करती है और उसको बार-बार देख रही थी उसकी फ्रेंड ने यह सब चीज नोटिस कि मागरेट जब घर पर आई तो जीलिन उसे बात करती है कहती है कल रात तुम जिस लड़की का फोटो शुट देख रही थी यह त किया था उसे लगता है कि मागरेट उससे कुछ छुपा रही है मागरेट ने कहा कि मेरा प्रोफेशन है मुझे सब चीज़े स्टडी करनी पड़ती है जिलिन को यह सब सही नहीं लगता तो मागरेट नहीं कहा कि हम इतने सालों से रिलेशन्शिप में और अब तुम्हें इ से सब कुछ बताया था पर वो क्या करती है यह नहीं बताया एंजलीना आज कल फ्रैंसिस को डेट कर रही थी तो इसके लिए उसकी मदर एक्साइडेड है वो फ्रैंसिस से मिलना चाती है यह सब फिर मिलकर रात के लिए डिनर का प्लान करते है एंजलीना अपनी मदर और सिस्टर को एक अच्छे से रेस्टार्ण में लेकर आई थोड़ा टाइम हो गया पर फिर फ्रैंसिस यहां आया नहीं था एंजलीना उसे कॉ सब्सक्राइड की वज़े से तुम्हारी एंड की लाइव भी खराब हो गई थी एंजलीना को इस सब सुनकर बहुत बुरा लगा फ्रैंसिस भी ड्रक्स करता है तो शायद यह भी हो सकता है एंजलीना की सिस्टर अब भी उससे कोई भी बात नहीं कर रही थी रात में इसके बहुत बुरा लगा वो कहती है उसके डिट्मेंट में जितने भी पैसे लगेंगे यह सारे में पे करूंगे कोई भी वरी मत करो मदर कहती है वे तुम पर बहुत प्रावड हूँ अरली दिन जब फ्रांसेस एंजलीना से मिलनी के लिए आया तो उसे रोज देता है और इन एंजलीना की सिस्टर ने उसे बात कि कहा कि मुझे पेट में कोई भी दर्द नहीं होता मदर तुमसे जोट कह रही थी सिस्टर कहती है तुमने जो भी किया सही किया थोड़े दिन में मैं भी घर से भाग जाओंगे एंजलीना अपनी सिस्टर को समझाने की कोशिश करती है ऐसा कुछ भी मत करना, पर वो उसे समझा नहीं सकती, क्योंकि उसने खुद ने ऐसा किया था, इसके बाद नेक्सिन में हम देखते हैं, मार्गरेट जिलियन की ऑफिस के पार्टी में उसके साथ आई हुई थी, यहाँ पर एक कोवरकर के साथ वो बात कर रहे थे, जिलियन का कोवरकर मार्गरेट से बुचता है, तुम क्या करती हो, इस पर जिलियन ने अंसर दिया, क्यों नूड वीडियो शूट करती है, वो मार् एंजलीना कहती है कि फ्रांसिस को में बहुत लाइक करती हूँ उसने एंड्रू को एक बड़ी से बिल्डिंग दिखाई जहाँ पर फ्रांसिस रहता है वो आजकल सोच रही थी कि किसी आत्मी के साथ विडियो बना है एंड्रू कहता है कि ये बहुत ही अलग होगा एंजलीना करें ये उसे सही नहीं लगता अगली दिन जब मारगेट उठी तो जीलियन वहाँ से जा चुकी थी बीना कुछ करें उसने उससे ब्रेक अप कर लिया है जैसे के हम पता है ये फ्रांसिस को ड्रू की आदत है अपने ड्रू डिलर के पास वो लेने के लिए गया पर वहाँ पर वो नहीं था वो आसपास पुछने की कोशिश करता है पर इस तरीके से ड्रू ड्रू के बारों में पुछना एक गलत बात है तो इस वज़े से फ्रांसिस को बहुत मारा जाता है अब एंजलीना ने डिसाइड कर लिया था कि वो एक आदमी के साथ वीडियो शूट करें यह शूट करकर वो वापस आए फ्रांसिस को आज बहुत मारा था तो इस वज़े सो डिस्टब था वो एंजलीना को लेकर भी बहुत सारी चीज़े सोचता है उसने उसे डारेक्ट लिखा कि जो तुम काम करती हो यह बहुत ही घटिया काम है एंजलीना कहती है कि तुम जो भी करते हो इससे मुझे कोई भी प्रॉलम नहीं है जैसा उसका ड्रग्स करना उसकी लाइफ बहुत ही घटिया है पर फिर भी सब कुछ चीज़ों एड़िस्ट करती है इन दोनों में जगड़ा हो गया और वो ब्रेकप कर लेते है फ्रांसिस जब उसे घर लेकर जा रहा थ घर जाते जाते ही वो ड्रग्स में था इस वज़े से एकसिदेंट हो जाता है एंजलीना को वैसे ही छोड़ कर वहाँ से भाग गया वैसे एंजलीना को भी ज्यादा चोट आई नहीं थी इस सब इंसेडेंट की वज़े से अब इनकी रिलेशंशिप रिकवर नहीं हो सकती एंजलीना जब घर पर आई तो एंडू उसकी वीडियो देख रहा था ये देखकर रोस्वर बहुत चिलाती है तो अब उसके साथ नहीं रह सकती थी एंडू कहता है कि इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं है तुम हमेशा मुझे सिर्फ तुमारे एक पेट की तरह ट्रीट करती हो हम एक दूसरे के साथ इतना अच्छा टाइम स्पेंट करते है और तुम हमेशा मुझे इग्नोर करते हो एंडू ने का इस सारा वर्ल तुमें देख अगर तुम मुझे सचमूश में प्यार करते हैं तो इस सब चीज़े नहीं देखते हैं वो फिर डिस्टब होकर एक बार में आके और यही पर मागरेट थी यह दोनों एक दुसरे से बात करने लगते हैं जो भी हुआ था एंजलीना ने उसे सब कुछ कहा मागरेट ने भी मेरे पैरेंट्स को अच्छा नहीं लगता है मेरे डारेक्टली हेल में जाने वाली हूँ मागरेट कहती है कि जो भी हो जो काम में करती हो इसमें मैं सैटिस्वाइड हूँ मुझे किसी के भी अपरूल की ज़रूत नहीं है यह लोग सही जीज करने की कुशिश करते हैं और क बहुत सारा टाइम गुजर चुका है मागरेट और एंजलीना यह अब रिलेशनशिप में थे और दोनों बहुत खुश है एंजलीना भी अब एज फिल्म डारेक्टर जॉब कर रही थी उसने एक्च्छल में मॉडल करना छोड़ दिया था उसने फाइनली अपनी लाइफ क लाइक अन्यम मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निर्मोई के साथ तो तक लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया झाल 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 झाल